सो गाइस, बात करते हैं यहाँ पे OPPO डिवाइसेस के USB debugging के बारे में कि अगर आप लोग को OPPO का डिवाइस यूज़ कर रहे हैं आप लोग और USB debugging में आप लोग को अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो इसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमें फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करना होगा एंड यहाँ पे जो है सबसे पहले जो हम फ़ोन यूज़ कर रहे हैं OPPO का वो एंड्रॉयड ट्वेल्व पे काम कर रहा है, इसलिए बोल रहे हैं हम यहाँ पे क्योंकि पहले जो एंड्रॉयड इलेवन से जो नीचे के फ़ोन थे OPPO के उनमें आप लोग को एडिशनल सेटिंग्स मिलता था, बट अभी के जितने भी फ़ोन है OPPO के जो एंड्रॉयड ट्वेल्व पे काम करे, कलर ओएस ट्वेल्व पे, उनमें आप लोग को सिस्टम सेटिंग्स देखने को मिलता है। ओके, तो यहाँ पे हम सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोग को OTG कनेक्शंस मिलेगा। OTG वगैरह कनेक्ट करना तो यहाँ से आप लोग कर सकते हैं। इसके अलावा USB debugging की प्रॉब्लम को अगर फिक्स करना हो तो यहाँ पे आप लोग को सिस्टम सेटिंग्स में देखने को मिलेगा डेवलपर ऑप्शंस। अगर आप लोग के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन शो न करे तो आप लोग अबाउट डिवाइस पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हमें वर्जन पे क्लिक करना होगा। बिल्ड नंबर पे लगभग चार से पाँच बार टैप करना है एंड आप लोग का जो डेवलपर ऑप्शंस रहेगा वो इनेबल हो जाएगा। अब आप लोग को सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक करना है, डेवलपर ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा एंड थोड़ा स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे और यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा USB debugging, उसके जस्ट मिलेगा रिवोक USB debugging. तो आप लोग को रिवोक USB debugging पे क्लिक करना होगा और इसे आप लोग को रिवोक करना होगा। रिवोक इसलिए करना होगा कि जितने भी आप लोग के अभी तक पेयर्ड डिवाइस थे वो सब कुछ रिमूव हो जाएंगे एंड आप लोग फिर से USB debugging को यूज़ करें, आप लोग की प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। ओके, इसके अलावा और भी सेटअप्स रहते हैं, जैसे कि आप लोग थोड़ा और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे हमें मिलेगा सेलेक्ट USB कॉन्फ़िगरेशन, हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे कि अभी ये चार्जिंग पे है तो आप लोग इसको मीडिया ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल करना वो भी कर सकते हैं, picture transfer protocol, USB ethernet हो गया आप लोग का, M M I D I हो गया, तो ये भी आप लोग कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग अपने फ़ोन में USB debugging की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.